और बड़ी खबर आ रही है दक्षुन गाजा से जहां पर इस वक्त बहुत भारी लड़ाई छिड़ गई है ताइम्स ओफ इसरोयल अकबार ने दावा किया कि शनिवार की दिन ही इसरेल ने इसरेल के 10 सैनिक मार दिये गए तो गाजा के अब भेद्य किले में इसरेल के सैनिक अपनी जान जोक दे रहे हैं लेकिन नेतन्याओ के लिए लड़ाई इससे भी ज्यादा बड़ी है दरसल उनको दोबारा राजनितिक समर्थन हासिल करने के लिए हमास के बड़े नेताओं को जिन्दा पकड़ना होगा और इसके लिए अब इसरेल ने अपनी डॉग यूनिट को भी तैयार कर लिया है इसरेल की ये खतरनाक यूनिट किसी भी वक्त सिन्वार्थ का पता लगा कर उसे कैद करवा सकती है शाजा सिन्वार को पकड़ेगा इसरेल का सबसे खूखार जासूस इसरेल ने हमास की सुरंग में जोड़ दी है अपनी सबसे बेतरी डॉग शुट हर एक डॉग के निशाने पर है हमास के आतंकी इन सभी के जार्टिट पर है इसरेल का नंबर वन दुश्मन याया सेवार्थ ये है इसरेल की सबसे खतरनाक डॉग यूनिट के नाइट ये डॉग यूनिट कमांडरों की तरह युद में भाग लेती है सेना के जवानों के कंधे से कंधा मिलाकर दुश्मन के खिलाफ लड़ते हैं आईडिएफ के मताबर ओकेर्ट्स यानि के नाइन यूनिट्स के डॉग से गाजा में पूनी तरह से सक्री है वह हम इस पोर्टों का पता लगाने में इस्रैली फोर्स की मदद कर रही है इस्रैल की सेना ने हमास के सुरंग का एक और वीडियो जारी किया है ये वीडियो राजा के दक्शन रिलाके का बताया जा रहा है सुरंग की तलाश में इस्रैल की सेना अपनी स्पेशल के नाइन डॉग की यूनिट्ट को लगा रखा है वीडियो में नजर आ रहे इस खोजी कुट्टे पर कैमरा लगा गया है और ये सुरंग में हमास के लड़ाकों की तलाश कर रहा है एक मिनट चब वाले सेकंड के इस वीडियो में सबसे पहले दिख रहा है कि इस गैल की ये नाइन यूनिट का दॉग एक सुरंग में खुसता है सुरंग के रास्ते में एक जगह पर कुछ बोड़ियां रखी गई है ऐसा इसलिए कि अगर दुश्मन अंदर आने की कोशिश करे तो इसे पार करने में थोड़ी मुश्किल होगी और इस दोरान हमास के लड़ाके उनका मुकाबला करने के लिए तैयार हो जाए डॉंग के आगे बढ़ने पर सुरंग में एक दरफ इलेक्रिक बॉक्स में जराता है जबकि दूसरी तरफ प्लास्ट रूफ दरबाजा लगा है इस तरह के दरबाजे सुरंगों में इस लिए लगाए जाते हैं कि हमला होने पर इसे बंद कर दिया जाए और दूसरी तरफ बैठे लोग मैं पूस रह सकते हैं दरबाजे के दूसरी तरफ हमास के लड़ाकों ने बाकाइदा छिपने के लिए एक जगह तयार कर रखी है सुरंग में छिपने के एक दूसरी जगह भी है वीडियो देखकर ऐसा लगता है कि या दो यहां पर हमला हुआ है या फिर हमास के लड़ाके खुद ही इस जगह को बरबाद करके यहां से निकल गए है क्योंकि शाय हमास के लड़ाकों को यह पता चल गया था कि उनके इस ठेकाने पर IDF की नज़र पड़ चुकी है और उनका अटैक कभी भी यहां पर हो सकता है सुरंग के अंदर रहने के पूरे इंतसाम पे खाने बीने की भी पूरी सुविदा थी ये देखिए सुरंग के बाहर पानी की जार कंग्या रखी है पाइप के जर्ए पानी की सप्लाई सुरंग में की गई है आपरेशन के दोरान इस्राइल पोस को एक और ब्लास्ट प्रूफ दर्वाजा मिला जिसमें दुश्मनों पर गोल या बरसाने के लिए एक गोल भी है वीडियो को देख कर लगता है कि इसमें दो अर्डर्डराउंट फोर्ट है इस वक्त इस्राइल बहुत शिद्दद से याया सेंवार की तलाश कर रहा है इसी सिलसले में हर जगए औरेशन चला रहा है क्योंकि इस्राइल में हो एक गतलियाव के लिए नेतन्यावू का देश याया सेंवार को ही दूशी मांता है याया सेंवार अब इस्रेयल के सिर्प पर चड़ गया है इसमें कोई शट नहीं कि घाजा की गलियों में जो युद अब तक हुआ है उस पर याया सेंवार की च्छावबरी हुई है हमास का एक एक हमला याया सेंवार की सरबरस्ती में हो रहा है ये बात इस्राइल की फोर्स बहुत अच्छी तरह जानती है। मेधर्याहो, ये कई बार क्या चुके हैं कि हमास को खत्म करने के लिए उनके एजिंडे से उन्हें कोई नहीं बिगा सकता है। वो पहले ही बता चुके हैं कि इस रैल पर हमला करने वालों को वो चुन चुन कर मारेंगे। हमास को जड़ से खत्म कर देंगे। मेधर्याहो को जब से पता चला है कि याया सेनवार सुरंगों में खूंग रहा है और बंदकों से मुलाकात करके उनसे सीधी बात कर रहा है। तब से मेधर्याहो के बेचानी बढ़ गई है। इसका मतलब साफ है कि याया सेनवार जिन्दा है। याया सिन्वार युद्ध को कंट्रोल कर रहा है। याया सिन्वार बता रहा है कि इस्रेल का एक एक बंधक उसके रहों परम पर जिन्दा है। यही बात इस्रेल को बहुत परिशान कर रही है। याया सिन्वार की ओर्डर पर हमास कुछ भी कर गुजरने को दिया है। सिन्वार की बहुत लिए खास स्क्रेड़िजी है। जिसके आगे अब नीतक इस्रेल नाकाम ही साबिक हुआ है। साथ अक्टूबर को हुए हमले की पार हमास के खिलाब श्रम पर इस्रेल को दो मकसर है। पहला हमास के पास से करीद 200 बंदों को आजाग कराना। जिसके लिए इस्रेल को सीज़ बार करना पड़ा है। यानि उसका जड़ और बंबारिक काम नहीं है। वो फेल होता है। दूसरा मकसर है। इस्रेल हमास को जड़ से खत्म करना जाता है। लेकिन अभी तक इसमें इस्रेल फेल ही साबित हुआ है। इसमें कोल शक नहीं कि याया जिनवार ही साथ अक्टूबर को हुए हमले का मास्टर माइन है। उसी ने साजिश रजी, उसी ने टार्वे चुझा है। और अब वो ही घाजा से सब कुछ कंट्रोल कर रहा है। ये बात नेतन्याहू भी अच्छी तरह से जानते हैं और उनकी सीना भी। यही वज़ा है कि घाजा ने स्वक्ट आईडिया फियाया सिर्वार की दलाश में ओप्रेशन चला रही है। हाला कि इस्रेयल के लिए सब कुछ अतना आसान नहीं रहने बाला। उसके पास चाहे जितने बंकर बस्टर बंब हो, चाहे जितनी भी बैदरी डॉग योनिट हो, लेकिन हमास की सुरंग भी ऐसी हैं जिसका नेटवर्ट और जिनकी घहराई अब भी इस्रेयल के लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज बनी हुई है। 18 दिसम्बर को भी इस्रेयल की सेना ने एक सुरंग का वीडियो जारी किया था। 18 दिसम्बर को भुषने से रोकने के लिए सुरंग में बम बारूत भी फिट किये गये थे। सुरंग के अंदर इस तरह के तमाम दर्वाजी मौचूद थे जने खूला और बंद किया जा रहा था। सुरंग के अंदर भी कई गहरी रास्ते हैं जो हैरान करते हैं वीडियो में दिखाया जा रहा है कि हमास का हमला बर्दस्ता सुरंग की मिट्टी को एक खास उपकरण से रटा रहा है। हमास की सुरंग में कई छोटी जेल जैसी चीज भी मिली है जिसमें ताला भी लगाया गया है। हर बार इसरेल की सेना जब तक सुरंग की तलाश करपाती है तब तक हमास के लड़ाके वहां से निकल चुके होते हैं। इस बार भी यही दिखाया। इस रैल की सेना के हमास के ठेकाने पर पहुँचने से पहले ही हमास के लड़ाके इस जगा को छोड़ कर जा चुके थे। पहले भी कई बार आईगी अपने ओपरेशन के दौरा हमास की सुरंगों में रेट की है। हर बार उसे खाली हाथ ही रोटना पड़ा है। ना ही उस ठेकाने पर जाएगा सेनवार मिला और ना ही हमास के लड़ाका।